नमस्कार आप देखिए मेरे चारो तरफ एक हर्याली एक नेचर यानि प्रकरती ने जो है इतना आनंद दाई सीन दे रखा है हमको जाए और मैं जहां पर खड़ा हूँ यहां पर एक पेड़ों की जो महेक है जो शुगंद है वो एक अलगी जीवन को एक अलगी आनंद दे रही है हम कह सकते हैं इस बात को प्रकरती ने हमें बहुत कुछ दिया लेकिन हमने प्रकरती को क्या दिया आप समझे मेरी बात हम ये कहें कि देश ने हमें बहुत कुछ दि अगर दिया है तो मेरा आपको सलाम, पुनहे दोराता हूं, अगर आपने दिया है तो मेरा आपको सलाम, सलाम इस बात के लिए कि अगर आपने दिया है तो आप बास्तम ही, देश के राष्ट के हित में सोचने वाले हैं, आप राष्ट प्रेमी हैं, प्रकर्टी प्रेमी हैं, तो आपके लिए सबसे पहले मेरा सलाम बनता है. अब हम मैं बात स्टार्ट करता हूँ यहां से. आप मेरे चारतर प्रकर्टी को देख रहे हैं. प्रकर्टी ने जो नजारा यहां पहला रखा है, एक ऐसा जीवन को आनंद देने वाला है. मैं इसको कबर करने का मेरा उदेश सिर्फ इतना ही है कि आप प्रकर्टी प्रेमी बने और जो हर्याली है, इस हर्याली को बढ़ाने में देश की मदद करें, इस भूमी की मदद करें, इस नेचर की मदद करें, यानि की प्रकर्टी की मदद करें. प्रकृर्டी की मदद करते हैं तो आप ये समझे थिए कि आप एक मदद कर रहे हैं और प्रमात्मा आपको इस योग बना रहा है कि आप इस प्रकृर्टी में अपना एक योगदान एक मील का पत्थर साβित होंगे ऐसा मेरा आपसे कहना है ये स्थान जो मैं आज यहां खड़ा हूँ ये नोईडा का एक ऐसा जंगल बढ़ा एक एरिया हर्याली से प्रकर्ती से जुड़ा या प्रकर्ती प्रेमियों के लिए बड़ा ही रमनी के स्थल है इस रमनी के स्थल पर आप आएं और इस प्रकर्ती का आनद उठाएं मैं राज कुमार अगरवाल नोईडा से हम टीवी लाइब के लिए